नमस्कार दोस्तों, आप सभी का the victory ADDA में स्वागत है। कैसे हो आप सभी? एसएसबी की किसी भी पोस्ट का अगर आपका डीवी मेडिकल है तो डीवी की वीडियो मैंने बना दी है। आज की वीडियो में मेडिकल को पूरा डिटेल से समझेंगे और आप किसी भी पोस्ट की तैयारी कर रहे हो मेडिकल को एक बार समझ लो, फौज में मेडिकल कैसे होता है और ए टू जेड सारी जानकारी आप सबको इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो अच्छी लगे एक लाइक करके जरूर जाना, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना कोई डाउट रह गया हो, और चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर करना जरूर, इस वीडियो को शेयर जरूर करना। मैं इस वीडियो में आपको डिटेल में सारी चीजें ए टू जेड, आपको जो भी डाउट है ना मेरे भाई, वो सारे डाउट इस वीडियो में दूर हो जाएंगे। मेडिकल के ए टू जेड मिल जाएगा, ठीक है। सबसे पहले मैं आप सभी को बताता हूँ मेडिकल में होता क्या है। सबसे पहले आप जाते हो, आपका हाइट, चेस्ट, वेट मेजरमेंट होता है। यानी क्या होता है आप सभी का, आपका जो हाइट है, ठीक है, हाइट हो गया, आपका चेस्ट हो गया और आपका वेट हो गया। ये तीन चीज मेजरमेंट होती है, क्योंकि ये सब इनिशियल चीजें हैं, क्योंकि ये इसके बिना तो आपको सिलेक्शन दे नहीं सकते। अगर आपके हाइट कम है तो बाहर कर देंगे, आपका वेट ज़्यादा है आपके हाइट अकॉर्डिंग तो आपको बीएमआई में रखा जाएगा, आपका चेस्ट कम है फुलाने पे नहीं हो पा रहा, तो ये छोटी सी प्राइमरी चीज़ है जो हर एक मेडिकल में होती है, प्राइमरी चीज़। ये चीज़ होने के बाद आप सभी का मेडिकल शुरू होता है, ठीक है। मेडिकल शुरू होता है, आपका यूरिन टेस्ट होता है, ठीक है, ब्लड टेस्ट होता है और आपका एक्सरे भी होता है। कहीं कहीं पे कराते हैं, कहीं कहीं पर नहीं कराते, और कहीं कहीं पर आप सभी का अल्ट्रासाउंड भी कराते हैं, ठीक है। अल्ट्रासाउंड भी कहीं कहीं पर आप सभी का कराया जाता है, मगर बहुत जगह कराया जाता है, बहुत जगह नहीं कराया जाता है। जैसे रेलवे में क्या है, ईसीजी कराया जाता है। यहाँ फौज में ईसीजी तो नहीं कराया जाता, मगर किसी किसी जगह पे अगर ज़्यादा मान लो कि कोई केस है जहाँ पर समझ में नहीं आ रहा चीज़ें, तो वहाँ पर ईसीजी, जैसे कि कोई को हाइपरटेंशन है तो उसको ईसीजी भी करा देते हैं, या कोई बहुत ज़्यादा पसीना आ रहा है तो उसको ईसीजी भी करा देते हैं, ठीक है। ये चीज़ें होती है। मगर यूरिन, ब्लड, एक्सरे, ये तीन चीज़ें तो हर जगह लगभग लगभग होती ही हैं। अल्ट्रासाउंड और ईसीजी, अल्ट्रासाउंड में क्या है, आप सभी की बॉडी का जो है अल्ट्रासाउंड, पेट का, पेट के लिए देखने के लिए आपका अल्ट्रासाउंड कर लेते हैं, ठीक है। और ईसीजी में क्या है, आप सभी का जितने भी बॉडी में कि ब्लड सर्कुलेशन सही चल रही है कि नहीं सही चल रही, वो के लिए ईसीजी करते हैं, ठीक है। ये नॉर्मल टेस्ट टेस्ट मैं आप सभी को बता रहा हूँ, ठीक है। ये करने के बाद जैसे ही ये कंप्लीट होता है, इन सब की रिपोर्ट आ जाती है, उसके बाद आप मेडिकल रूम में एंटर करते हो, और मेडिकल रूम में एंटर करते ही आप अपनी शर्म भूल जाते हो, क्योंकि वहां पर कपड़े उतारने पड़ते हैं। अभी तक आपने अपने घर पे कपड़े उतारे होंगे, कहीं पर भी उतारे होंगे, मगर जब आप मेडिकल रूम में क-, कपड़े उतारते हो उसी दिन से आपके अंदर की शर्म चली जानी चाहिए। तो यहाँ पर इस वीडियो को शर्मा के मत देखना, मेल फीमेल दोनों ही सच-, अच्छे से देखना, ठीक है। देखिए होता क्या है, जब आप वहां जाते हो तो आप सभी की सारी चीजें होती हैं। अब आप सभी का कहाँ से स्टार्ट करेंगे, देखिए स्टार्ट वो करते कहाँ से, स्टार्ट वो करते हैं यहाँ पर आप सभी के नौकनी से। कहाँ से आप सभी के, जो यहाँ पर आपके नौकनी दिख रहा है ना आपको, जो नौकनी है, नौकनी से शुरू करते हैं। नौकनी का मतलब क्या है, घुटने सट जाना, सिंपल सी बात है, ठीक है। अगर आपके घुटने सट रहे हैं तो दिक्कत है आप सभी के। नौकनी जब वो चेक करते हैं, उसी के साथ वो क्या चेक करते हैं आपके, यहाँ पर आपका फ्लैट फुट आपको साफ साफ दिख रहा होगा, ये यहाँ पर जो ये कर्व बना हुआ है, ये जो आपका कर्व बना हुआ है, अगर आपके कर्व नहीं बनता है, आपके तलवे के नीचे कर्व नहीं बनता, पैर के तलवे के नीचे कर्व नहीं बनता है, आपका पैर पूरा सीधा है, तो आपका फ्लैट फुट है। और फ्लैट फुट पे आपको रीमेडिकल देके फेल कर दिया जाएगा। और रीमेडिकल 24 घंटे का, ऐसा मत सोचना कि 4-5 दिन का समय मिलेगा, नहीं, तुरंत 24 घंटे के अंदर रीमेडिकल। तो आपको क्या देख लेते हैं यहाँ पर, आपका फ्लैट फुट देखते हैं। क्या देखते हैं, फ्लैट फुट देख लेते हैं यहीं पर। फ्लैट फुट देखने के बाद जैसे ही फ्लैट फुट चेक करते हैं, अगर किसी के फ्लैट फुट में डाउट रहता है तो उसको पैर गीला करवाकर उसको फर्श पे चलवा लेते हैं, तो निशान बन जाता है, ठीक है। वहां से flat foot, flat foot clear करने के बाद यहाँ पर उनका, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर उनको वेरिकोस वेन दिख जाता है, ठीक है। जो वेरिकोस वेन है वो वेरिकोस वेन, वेरिकोस वेन में क्या होता है, जो आपके ये घुटने से और यहाँ पर जो इसके नीचे वाला हिस्सा दिख रहा है ना, ये वाला पैर वाला हिस्सा, इस वाले पैर वाले हिस्से में क्या होता है कि पीछे साइड आपको नसें दिखती हैं, ऐसे ऐसे नसें दिखती हैं। वो क्या करेंगे, आपको थोड़ा सा पहले जंप करवा देंगे, जंप करवा देंगे, और जंप करवाने के बाद अगर पीछे की नसें दिखती हैं या फिर नॉर्मली आपके पैर के पीछे पट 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 मार देंगे, तो अगर नसें दिखती हैं तो वो क्या है, वेरिकोस वेन है, फेल हो जाओगे सीधा, ठीक है। वेरिकोस वेन देखने के बाद होता क्या है कि आप सभी के यहाँ आ गए, उसके बाद आपके कहाँ पर चले जाएंगे मेरे भाई, प्राइवेट पार्ट में, ठीक है, वो आपके प्राइवेट पार्ट में चले जाएंगे। प्राइवेट पार्ट को अच्छे से देखेंगे, आपके जो आपके टेस्टीज है टेस्टीज को अच्छे से देखेंगे, जो आपका पीनस है, लड़कियों में वेजाइना को देखेंगे, वो सारी चीजें हैं, तो ओपन होकर बात बोलता हूँ मैं, बिल्कुल वो सब चीजें प्राइवेट पार्ट को अच्छे से देखा जाएगा, ठीक है। पेनिस को, टेस्ट जो आपके टेस्टीज है, टेस्टीज अगर छोटे बड़े हैं नॉर्मल चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, एक है ही नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। इसी तरह महिलाओं में भी चेक किया जाता है कि सही से है कि नहीं है उनके प्राइवेट पार्ट को, उसी तरह पुरुषों में भी चेक किया जाए, पुरुषों की पेनिस को भी देखा जाता है। देखो पुरुषों को मैं पेनिस को कहूंगा आप सभी को कि भाई देखो शर्माना मत, इसको अच्छे से चेक कर लेना। कभी कभी इस पर कुछ दाग धब्बे होते हैं तो उस पर भी उनको मेडिकल दे दिया जाए, कोई चर्म रोग के तौर पे कि कोई इनको मतलब स्किन प्रॉब्लम है उसकी वजह से इनको री मेडिकल दे दिया जाए। तो अपने जो पेनिस है, जो आपका जो प्राइवेट पार्ट है, उसको भी अच्छे से चेक कर लेना, बढ़िया से साफ सफाई के साथ चेक कर लेना, ठीक है। और बहुत से बच्चों को डाउट होता है कि क्या प्राइवेट पार्ट के बाद हेयर रखें, तो भाई मेडिकल के टाइम पे हेयर मत रखो तो ज्यादा अच्छा है, ठीक है, आप सभी के लिए वो सब वगैरह। अब कोई यहाँ पर जैसे कि मान लीजिए हेयर, कुछ लोग होता है कि वहाँ प्राइवेट पार्ट के पर कभी खुजली उजली की वजह से कुछ निशान निशान पड़ता है, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, उससे उतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, वो स्किन डिजीज में ज़्यादा नहीं लेके जाएंगे। मगर अगर प्राइवेट पार्ट में ही कुछ प्रॉब्लम है आप सभी को तो वो स्किन डिजीज में लेके चले जाते हैं, ठीक है। उसके बाद आप सभी को पता है यहाँ पर ज्यादा कुछ देखते नहीं है नहीं। उसके बाद उनका आ जाता है कैरी एंगल में। कैरी एंगल क्या होता है, देखो हाथ होता है ना, हाथ, हाथ में जैसे मैंने कोट पहन रखा है तो मेरा हाथ सही से दिख नहीं रहा आपको। हाथ में क्या होता है, यहाँ पर आप कैरी एंगल होता है, ये दोनों हाथ जो है कोट अगर मैं उतार दूंगा तो सट जाएंगे, ठीक है। तो जैसे कि किसी का कैरी एंगल है तो उसका भाई उस दोनों हाथ जो है सटेगा नहीं यहाँ पर, ठीक है। तो ये सारी चीजें देख लेना मेरे भाई, कैरी एंगल वगैरह यहाँ पर देखते हैं। जो हाथ का जो एंगल होता है ना भाई, जैसे यहाँ पर कोहनी के पास से एंगल होता है, तो यहाँ पर आप सभी का कैरी एंगल जो होता है वो कैरी एंगल चेक किया जाता है, ठीक है, कैरी एंगल हाथ में चेक किया जाता है। उसके साथ ही साथ आपकी जो विस्ट होती है, विस्ट कलाई वगैरह, कलाई के साथ जो आपकी उंगलियां होती है वो सब चीज़ के कहीं फ्रैक्चर वगैरह तो नहीं, उंगली सारी प्रॉपर है कि नहीं, मैं आपको ऊपर ऊपर सारी चीजें बता रहा हूँ, ठीक है। वो सारी चीजें हो गई आप सभी का चेक किया जाता है यहाँ पर, ठीक है। उंगलियां वगैरह सही से है कि नहीं फ्रैक्चर, देखो कोई दाग धब्बे तो चल जाएगा उतना बहुत नहीं, कोई फ्रैक्चर है तो नॉर्मली फ्रैक्चर तो चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, उसको डिटेल दिखाना पड़ जाएगा, मगर अगर है ज़्यादा मेजर नहीं था तो चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। उसी तरह दोनों हाथों को देखा, फिंगर सारी होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि भाई एक फिंगर ही नहीं है, चार फिंगर है, छह फिंगर है तो कोई दिक्कत नहीं है, मगर एक कम है तो दिक्कत है, पांच से चार है, तीन है, दो है, एक तो दिक्कत हो जाएगी। उसके बाद आप सभी को पता है कि चेस्ट वगैरह मेजरमेंट कर लेते हैं शुरू में ही, मगर चेस्ट में क्या चेक करते हैं, चेस्ट में ये देख चेक, चेक करते हैं कि चेस्ट क्या फ्लैट चेस्ट तो नहीं है। फ्लैट फ्लैट क्या होता है कि भाई उसमें कुछ उभार ही नहीं था, कुछ मतलब कुछ बाउंस करके ऊपर आ ही नहीं रहा, तो फ्लैट चेस्ट होता है। एक आप सभी का क्या होता है, पिजन चेस्ट भी होता है, ठीक है, एक पिजन चेस्ट भी होता है। पिजन चेस्ट यानी कि जो कबूतर की तरह चेस्ट आ जाता है ऊपर, जैसे जिम वालों की अधिकतर लोगों जिम वालों में ऐसा देखा जाता है, तो उस तरह के चेस्ट को भी वो फेल कर देता है, ठीक है। तो चेस्ट में कई तरह का है। और एक होता है आपका एंगुलर। एंगुलर में क्या होता है, जो चेस्ट होता है वो ऐसे कोने से बाहर निकला होता है, ऐसे कोने से, कॉर्नर से, पहाड़ जैसे देखते हो पहाड़ की नोक, तो पहाड़ की नोक जैसे चेस्ट से बाहर निकलता है, तो हड्डी क्या होती है अंदर की दब जाती है, उसको चेक करते हैं, ठीक है। उसके साथ पीछे देखते हैं कि कोई कुबर तो नहीं निकला, जो आपकी रीढ़ की हड्डी जो यहाँ से निकल जा रही है, ये जो रीढ़ की हड्डी जा रही है, रीढ़ की हड्डी कहीं बेंड तो नहीं है यहाँ पर, वो चीज़ को भी चेक किया जाता है, ठीक है। उसके बाद आपकी नेक वगैरह चेक कर लेते हैं। उसके साथ आप सबको पता है कि जब अब नीचे बॉडी तो हो गई, ऊपर वगैरह शोल्डर वगैरह सब कुछ चेक कर लिया बढ़िया से। अब उसके बाद आपको पता है कि अब आपका ये जो मेन चीज पार्ट है ना बॉडी का, बॉडी का कौन सा मेन पार्ट है आप सभी का, हेड। अब जो बॉडी का सबका जो मेन पार्ट है हेड, अब हेड पे आप सभी क्या आ जाएंगे, अब हेड पे सारी चीजें आप सभी की चेक होंगी। सबसे पहले आप सभी को पता है कि आपका ईयर, आपका ईयर बहुत इंपॉर्टेंट है, बढ़िया से सफाई वैक्स वगैरह अच्छे साफ कर लेना। आपको रोड वगैरह साफ मत करना, जो रोड पर साफ करने वाले होते हैं मेरे भाई, वो जो चीज रहती भी नहीं है वो चीज डाल के वो निकालते हैं, ठीक है। ये मत सोचना कि वो ऐसे हाथ में लिए रहते हैं, अपने ऐसे डालेंगे अंदर और उसी चीज को निकाल के तुमको दिखा देंगे, देखो तुम्हारे कान में ये था। कभी कभी कुछ ऐसी चीजें निकाल देंगे जो जरूरी भी नहीं निकालना, ठीक है। तो ईयर वगैरह अच्छे डॉक्टर से ही देखना, डॉक्टर तुमको बता देगा जरूरत है कि नहीं है, वैसे बहुत ज्यादा परेशान मत होना, ठीक है। ईयर देखेंगे, आपकी नोज देखेंगे, क्योंकि नोज बहुत इंपॉर्टेंट है। नोज में बहुत ज्यादा लोगों को रीमेडिकल मिलता है, क्योंकि नोज में क्या होता है, नोज में जो सांस लेने का जो रास्ता है, दो नाक को बीच में जो आपको छेद दिख रहा होगा, इसमें क्या होता है, इसमें डिसफंक्शन डिसफंक्शन आता है। डिसफंक्शन क्या होता है कि नाक जो थोड़ी सी बेंड हो जाती है। बेंड करने का मतलब क्या है, ऐसे एस आकार में हो जाती है, जो रास्ता जो है ना आपके यहाँ पर जो हवा जाने का, तो ये एस आकार का, जहां पर आपको ये दिख रहा है, यहाँ पर जो बेंड हो गया है, यहाँ पर यहीं पर ब्लॉक हो जाता है, नाक के रास्ते में ब्लॉक हो जाता है, तो यहाँ पर नेस में जो नोज है, नोज में दे दिया जाता है, ठीक है आप सभी को। तो नोज को अपना चेक कर लेना। उसके बाद ही आप सभी की आईज चेक की चेक की जाएगी। आईज आपकी दोनों आईज आप सभी की, जो आपकी जैसे मान लीजिए राइट आईज है, तो राइट आई जो है वो सिक्स बाय सिक्स होनी चाहिए, और जैसे कि ये आपकी राइट आईज होगी सिक्स बाय सिक्स होनी चाहिए, और जो लेफ्ट आईज है वो सिक्स बाय नाइन चल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
एक आँख एक आँख बंद करके मान लीजिए एक आपकी राइट सिक्स बाय सिक्स है तो सेकंड वाली अगर जैसे लेफ्ट वाली है ये वाली, ये मेरे लेफ्ट है तो लेफ्ट वाली सिक्स बाय नाइन चल जाए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद आप सभी का यहाँ ये देख लिया जाएगा, फिर इसका नोज हो गया। उसके बाद जो दांत होते हैं, दांत में आप सभी को मैं बता देता हूँ जो दांत होते हैं दांत में, ठीक है। दांत में आप सभी के फोर्टीन डेंटल पॉइंट होते हैं, फोर्टीन डेंटल पॉइंट। अब फोर्टीन डेंटल पॉइंट बनते कैसे मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे कि मान लीजिए ये आपके दांत हैं, अगर एक आपका दांत ऊपर वाला और एक नीचे वाला दांत आपस में मिलते हैं आगे के, तो वो एक पॉइंट बनाते हैं। जिस पॉइंट पे वो दोनों मिल रहे हैं वो उसको एक पॉइंट मिला, एक पॉइंट मिला। और पीछे के जो दांत होते हैं, पीछे के दांत जब मिलते हैं तो वो दो पॉइंट बनाते हैं। जैसे पीछे वाले दांत मेरे मिलेंगे ना कहीं पर, तो वो दो पॉइंट बनाएंगे, उनको दो पॉइंट मिलेगा। दो पॉइंट मतलब कि अंकों में दो नंबर मिल, दो नंबर मिल जाएंगे उसको, और इसको एक नंबर मिलेगा। इस तरह से कुल मिला के आपके 14 डेंटल पॉइंट होने चाहिए। और नॉर्मल जो एक व्यक्ति होता है उसके 14 से ज़्यादा ही डेंटल पॉइंट होते हैं, करीब आपके सोलह या अठारह से बीस तक, बीस तक आप सभी के नॉर्मल होते हैं सबके 14 डेंटल पॉइंट, मतलब 14 से ऊपर ही होते हैं, बीस डेंटल पॉइंट होते हैं। तो दांत में कोई दिक्कत नहीं है। दांत टेढ़े मेढ़े हैं तो दिक्कत हो जाती है कभी कभार। देखो ये डॉक्टर के ऊपर भी डिपेंड करता है, डॉक्टर उसको कितना ही मतलब कि सोचता है चलो ये चलो चल जाएगा, डॉक्टर के चलाने के ऊपर भी चल जाता है, ठीक है। तो कभी कभी ये सोच, कभी कभी होता है लक अच्छा होता है तो डॉक्टर के चलाने के ऊपर होता है, ठीक है। यहाँ सारी चीजें देख लिए, आपके दांत देख लिए। और उसके साथ ही जब आपको हाथ चेक करते हैं, ये मैंने बताना भूल गया, तो हाथ में जो पसीना आता है, ठीक है, जो पसीना आता है उस पसीने को भी देखते हैं। तो पसीने के लिए मैं कहूँगा कि आप थोड़ा सा नर्वस कम होना मेरे भाई, आपका बीपी वीपी जब लिया तो नर्वस वर्वस कम होना, पानी वानी सही से पीने रहना, बॉडी को हाइड्रेट रखना और टेंशन कम लेना, परेशान मत होना, पसीना नहीं आएगा। और पसीना आता है तो पोंछते रहना, थोड़ा सा पोंछ लेना, पोंछ लेना, तो ज़्यादा हाथ में पसीना नहीं दिखेगा। ज़्यादा हाथ में पसीना दिखता है तो बोलना सर मैं थोड़ा नर्वस था इसलिए पसीना आ रहा है, बाकी में से कोई प्रॉब्लम नहीं, तो हाथ पुछवा देंगे, फिर तुम्हारा कुछ देर बाद दोबारा देखेंगे। या फिर उसके आप यूट्यूब पर देखना बहुत सारे घरेलू नुस्खे हैं जिसके हिसाब से आप अपना दूर करते हैं, डॉक्टर से कुछ लेके आप दूर भी कर सकते हैं, ठीक है। आपका बीपी भी लिया जाता है, बीपी वगैरह में आप थोड़ी नॉर्मल चीज़ें रखना। बीपी थोड़ा सा क्या है कि वहाँ पर जब बीपी में शक हो जाता है ना तो बहुत सारी दिक्कत हो जाती है, फिर वो बीपी में दे देते हैं आपको मेडिकल, री मेडिकल देते हैं, री मेडिकल चौबीस घंटे बाद कोई दिक्कत है। अब देखिए टैटू का भी मैं आपको बता दूं, टैटू का, ठीक है, बहुत से बच्चे टैटू का पूछेंगे कि सर टैटू का क्या करें। देखो टैटू का मैं तुमको बता रहा हूँ, टैटू कहीं पर भी है हटवा लो मेरे भाई, चाहे आपके डोरसम में हो, चाहे ये ऊपर वाली हथेली यहाँ पर हो या पीछे वाली हथेली में हो, ठीक है, ये ऊपर वाले कवर में हो या अंदर साइड हो, कहीं पर भी हो मेरे भाई हटा लो। क्यों जिन क्यों क्यों परेशान होना, क्या ये नौकरी एक बार लगनी है ना, उसके बाद जिंदगी भर अपने पूरी बॉडी में टैटू बनवाना कोई नहीं बोलना। और जो आपका सैल्यूटिंग हैंड होता है, सैल्यूटिंग हैंड में तो कोई टैटू होना ही नहीं चाहिए, ठीक है। और ये देखिए यहाँ पर लोग इसलिए बोल देते हैं क्योंकि ये हाथ पीछे जाता है, सलूटिंग हैंड में ये हाथ पीछे जाता है, इसलिए बोलते हैं कि जो डोर्सम होता है पीछे वाला हिस्सा हमारा, इसमें टैटू अलाउ कर देते हैं। हाँ अलाउ करते हैं, मगर क्यों रिस्क लेना यार, क्यों करना, ठीक है। बाकी आप सभी से मैं कहूँगा कि टैटू अगर है तो हटवा लो, अच्छे से हटवाना, ऐसा मत हटवाना कि ये ना लगे कि वहां पर कुछ और था। कभी कभी होता है कि टैटू लोग को लोग ब्लेड से ही हटवाना शुरू कर देते हैं, भाई ब्लेड से मत हटवाओ, नॉर्मली जाओगे तो लेजर से हट जाता है, थोड़ा पैसे खर्चा होते हैं, अगर आपके नंबर अच्छे हैं तो थोड़ा पैसा खर्चा कर लो, कहीं चलो ब्लेड से या फिर तेजाब से करने को उसको गलत चीज़ है, ऐसे मत करना कभी भी, ठीक है। आपका देखो ये चीजें हो गया। जब प्राइवेट पार्ट चेक करते हैं तो आपका क्या देखते हैं, आपका जो पाइल्स होता है, पाइल्स, पाइल्स भी चेक किया जाता है, पाइल्स को बवासीर बोलते हैं, बवासीर भी देखा जाता है आपको पूरे तरह से आपको झुका के पूरा अच्छे से प्रॉपर से पाइल्स देखा जाता है, कोई शर्माने वाली बात नहीं है, सबके साथ होता है, जो जो फौज में भर्ती होता है वो सबके साथ होता है, ठीक है। अच्छे से पाइल्स चेक किया जाता है, पाइल्स चेक करेंगे बढ़िया से, आपके टेस्टिस चेक करेंगे, महिलाओं में भी पाइल्स चेक करेंगे, सब में। अगर पाइल्स है तो उनको समझ में आ जाएगा पाइल्स है मेरे भाई, तो वो आपको पाइल्स में रिमेडिकल लिख देंगे, ठीक है। आप पाइल्स का ऑपरेशन करा लेना, जो भी कराना है आपकी मर्जी है, पर करवा लो तो बढ़िया पहले से रहता है, ठीक है। पाइल्स हो गया, दवा अगर कहीं से कुछ हो सही होता है सही करवा लो, ठीक है। और उसके अलावा बाकी तो मैं आपको बता ही चुका हूँ, वैसे कुछ है नहीं। आपके यूरिन वगैरह टेस्ट कराते हैं, ब्लड टेस्ट कराते हैं, उसमें सारी चीज़ें पता ही चल जाती हैं कि बॉडी में क्या क्या चीज़ें चल रही हैं। और चेस्ट वगैरह के बारे में मैंने बता ही दिया आपको, हाथ के बारे में बता ही दिया। और कहीं पर कटे वटे का निशान है तो कोई टेंशन नहीं लेने की बात नहीं है। अगर फ्रैक्चर था वहाँ पर तो आपको रिपोर्ट दिखानी पड़ सकती है कि यार फ्रैक्चर था सर मेरे, नॉर्मल फ्रैक्चर था, कोई दिक्कत नहीं थी, इस तरह से, ठीक है। कोशिश हो तो ना बताना, देखो मैं जितना हो सकता है अपनी मेडिकल जितनी कम हो सके उतना कम बताओ, ज़्यादा बता दोगे तो फिर दिक्कत है ना भाई। कम जब कम से कम मेडिकल कंडीशन अपनी बताओ तो ज़्यादा अच्छा है, जितनी चीज़ें होगी छुपाने की कोशिश करो, ठीक है। आप सभी को मैंने नोज में बता दिया, ईयर में बता दिया, सब कुछ बता दिया। हाँ, वेट का, वेट का मैं बता दूं, देखो वेट तो मैंने आपको इतने दिनों से चिल्ला रहा हूँ, अगर अभी वेट नहीं कम कर पाया तो दिक्कत है भाई, ठीक है। वेट के लिए हो सकेगा वेट का एक चार्ट मैं अलग से बना दूंगा, मैं मोटा मोटा आप सभी को एक अंदाजा दे देता हूँ वेट के लिए। जैसे मान लीजिए आपकी हाइट है एक पैंसठ, मान लीजिए आपकी हाइट है, एक एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ, ठीक है, एक एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ। अगर आपकी हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर है तो आपका जो वेट होना चाहिए, वेट आप सभी का 65 केजी, 65 केजी से कम होना चाहिए, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं जाना चाहिए, 65 केजी से कम नहीं होना चाहिए। यानी मान लीजिए आपकी हाइट एक सत्तर है, तो अगर एक सत्तर सेंटीमीटर है तो आपका वजन 70 केजी से कम होना चाहिए, इससे ऊपर नहीं जाना चाहिए। अगर आपकी हाइट 180 है तो आपका 80 केजी तक होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं जाना चाहिए, ठीक है। हाइट वेट एज पे भी डिपेंड करता है, आपकी एज अगर अठारह से तेईस साल है तो वेट आपका थोड़ा कम रहेगा, तेईस से ऊपर है तो आपका वेट थोड़ा सा थोड़ा मैनेज हो जाता है, उसमें एक दो किलो का फर्क मिलता है आपको, ठीक है। तो इस तरह से आप सभी को मिलता है बीएमआई में, ठीक है। और आप सभी जो भी बच्चे हैं भाई अपना बिल्कुल ज़रूर ज़रूर से देख लें मेरे भाई, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी आपको। बढ़िया से भैया अपना देख लेना सारा चीज़ें, ठीक है। मैंने आपको सारी चीज़ समझा दी हैं और मेडिकल में तो मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी हैं, पैर से लेकर सारा चीज़ बता दिया है। अभी भी कोई चीज़ छूट गया हो तो मैं ध्यान कर लेता हूँ। प्राइवेट पार्ट के बारे में बता दिया मैंने, हाथ के बारे में बता दिया, सर के बारे में बता ही दिया मैं, नाक कान यही सब देखते हैं आपका। आँख हो गई, आँख में मैंने सिक्स बाई सिक्स बता दिया है, कोई दिक्कत नहीं है। कलर ब्लाइंडनेस वगैरह चेक करेंगे, कलर ब्लाइंडनेस ये तो पता ही नॉर्मल चीज़ें हैं, तो कलर ब्लाइंडनेस वगैरह चेक करेंगे आप सभी की। ईयर वगैरह मैंने बता दिया, कान के पर्दे वर्दे फटा है तो रीमेडिकल सीधा चौबीस घंटे के बाद अपना करवा के लेके आओ, किसी भी हालत में, नहीं तो वरना जाओगे, ठीक है। उसके बाद नोज़ में आपको बता दिया, नोज़ में, ठीक है, बढ़िया, दांतों के बारे में बता दिया, बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ दांत पीले हुए लगे, दांत के बारे में बहुत ज़्यादा डाउट होगा। दांत के बारे में जैसे कि दांत में कैप लगा हुआ है, मत बताओ कैप लगा हुआ है, क्यों बता रहे हो अपने से, दांत नहीं है उनको करने दो अपना काम, वो समझ जाएंगे, ठीक है। फोर्टीन डेंटल पॉइंट से मतलब है, एक दांत कम भी है तो कोई दिक्कत नहीं, फोर्टीन डेंटल पॉइंट होने चाहिए आप सभी के, ठीक है। दांत आगे बढ़े के टेढ़े मेढ़े हैं तो थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, मगर वो डॉक्टर पे डिपेंड करता है, डॉक्टर चाहे तो पास कर सकता है, डॉक्टर ना चाहे तो भाई डॉक्टर पर डिपेंड करता है, ठीक है। टेस्ट वगैरह का बता ही दिया मैंने, तो मैंने लगभग लगभग आपको सारी चीज़ें बता दी, प्राइवेट पार्ट के बारे में बता दिया, प्राइवेट पार्ट को अच्छे से देखना। स्किन पे कुछ दाने वगैरह हैं तो भाई देख लो वो स्किन के ऊपर है, ठीक है, वो डॉक्टर के ऊपर है कि वो स्किन डिजीज़ के ऊपर लेके जाता है, डर्मेटोलॉजिस्ट के ऊपर लेके जाता है, या फिर उसको नॉर्मली ऐसे दाग धब्बा छोड़ देता है, ठीक है। वो एक तरह से उनके ऊपर डिपेंड करता है, डॉक्टर के ऊपर। कभी कभी सोचते हैं कि चलो ये माता जी होती जी, माता जी निकलती है ना, छोटी माता बड़ी बड़ी माता चेचक वगैरह, तो उसके दाग समझ के छोड़ देते हैं। कभी कभी क्या होता है, इसको स्किन डिजीज़ मान के ये इसको आगे करते हैं। जैसे कि होता है ना कि जो सफ़ेद दाग होते हैं, सफ़ेद दाग को तो वो तो अलाउ नहीं करते सफ़ेद दाग को, सफ़ेद दाग वगैरह हैं जिसको क्या बोलते हैं, ग्लोमा वर्ड कुछ कुछ ऐसे कुछ कर बोलते हैं, इंग्लिश में वर्ड है, ठीक है। तो वो भाई उसको अगर वैसा मानते हैं तो फिर वो स्किन डिजीज पे आप सभी को दे देते हैं, वहाँ पर रीमेडिकल दे देते हैं, ठीक है। रीमेडिकल में अपना डॉक्यूमेंट दिखाओ, सही करो, ये सब चीज़ें चलती रहती है। तो कुछ चीज़ें मैं आप सभी कहता हूँ, कुछ चीज़ें आपके हाथ में है, जैसे वेट वगैरह आपके हाथ में है, आपके कुछ बॉडी पार्ट्स जो आपके हाथ में है, बाकी कुछ चीज़ें डॉक्टर के हाथ में तो डॉक्टर के हाथ में ही रहेंगी, उससे आप कुछ भी नहीं कर सकते, ठीक है। जितनी प्रॉब्लम है उतनी प्रॉब्लम आप दूर करके जाना अपने हाथों से, अपने हाथों में जितना है उतना करके जाना, बाकी किस्मत के भरोसे छोड़ना, जो भी होगा देखा जाएगा। कम से कम वेट को तो भाई अपना देख ही सकते हो, बाकी ईयर वगैरह ये सब चीज़ें, नोज़ वगैरह जो जो आपको दिख रही है वो चीज़ दूर कर सकते हो, टैटू वगैरह दूर कर सकते हो, ये सारी चीज़ों को दूर कर सकते हो। फ्लैट फिट वगैरह है तो भाई क्या ही कर सकते हो, उसको फोल्ड करके बना थोड़ी सकते हो, या रबड़ का थोड़ी है, ये सारी चीज़ें अपना थोड़ा देख लेना, ठीक है। चलिए फिर अभी के लिए तो अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.